जीवन में हर व्यक्ति को कई तरह के उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ता है। हर कोई धन कमाने के लिए कड़ी मेहनत करता है ताकि घर परिवार को सुख समृद्धि, धन वैभव की प्राप्ति हो सके। लेकिन कई बार व्यक्ति को कड़ी मेहनत के बाद भी फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। ऐसे में व्यक्ति को आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। इन सब का कारण वास्तु दोष और कुंडली में ग्रह दोष होते हैं। पैसों की तंगी व्यक्ति को तनाव में ले जाती है, लेकिन ज्योतिष शास्त्र में आर्थिक तंगी से बाहर आने के कई रास्ते बताए गए हैं। ज्योतिष के अनुसार एक रुपये के सिक्के के इन उपायों से आर्थिक समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है। तो आइए जानते हैं ज्योतिष के इन उपायों के बारे में। यदि आप पैसों की तंगी से परेशान हैं या फिर आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं तो एक मुट्ठी चावल और एक रुपये का सिक्का लेकर मंदिर जाएं और भगवान के सामने प्रार्थना करें। इसके बाद मंदिर के एक कोने में चावल और सिक्के को रख दें। ध्यान रहे, ये काम आपको चुपचाप करना है। ऐसा करने से आपकी आर्थिक परेशानी जल्द ही दूर होगी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए शुक्रवार को घर के मंदिर में पूजा करें। इसके बाद एक चौकी लगाएं और उस पर पानी से भरा कलश रखें। इसके बाद कलश पर केसर से स्वास्तिक बनाएं और उस पर एक रुपये का सिक्का डाल दें। इससे माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहेगी, घर पर सुख समृद्धि बनी रहेगी और व्यक्ति की आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। यदि आप जीवन में खूब सारा पैसा कमाना चाहते हैं तो पर्स या वॉलेट में एक रुपये का सिक्का डाल लें। इसके बाद सिक्के के साथ एक मोर का पंख भी रख लें। ऐसा करने से व्यक्ति का पर्स कभी खाली नहीं होगा और व्यक्ति को पैसे की कमी भी नहीं होगी। घर पर दरिद्रता का होने से व्यक्ति को पैसों से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसके लिए रोजाना शाम के समय घर के मुख्य द्वार पर एक चौमुखी दीपक जरूर जलाएं। इसके बाद इस दीपक में एक रुपये का सिक्का डाल दें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का आगमन होता है और नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।